हेलो दोस्तों, आज से चार या पाँच महीने पहले मैंने दोस्तों एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको लोगों को बताया था आप अपने android फ़ोन में कैसे iOS के emojis को यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों, उस वीडियो में काफ़ी लोगों को दिक्कत आ रही थी कि कह रहे थे भाई हमारे जो आईफोन फ़ोन के emojis है android फ़ोन में नहीं चल रहे हैं या फिर कीबोर्ड में नहीं आ रहे हैं या फिर हमारा जो फॉन्ट जो है बीच में से करप्ट हो रहा है, हमें उसमें कुछ दिख नहीं रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, मैं यहाँ पर iOS की emojis ही यूज़ कर रहा हूँ। मेरा रेडमी का यहाँ पर फ़ोन है, आप देख सकते हैं पूरे के पूरे कीबोर्ड में यहाँ पर मेरे जो है iOS की emojis है। मैं यहाँ पर आपको यूज़ करके भी बता देता हूँ। यहाँ पर आप देखिए कितने अच्छे तरीके से मैं यहाँ पर यूज़ कर पा रहा हूँ, आप भी उसी तरह से यूज़ कर पाओगे। मैं आप लोगों को इसका सोल्यूशन बताने के लिए मैंने ये वीडियो बना रहा हूँ कि आपको किस तरह से आपने जो है उस फॉन्ट को यूज़ करना है, आपको किस तरह से उसमें बनाना है उस वीडियो को। यहाँ पर instagram में देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे iOS के emojis आ रहे हैं। यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आप लोग देख सकते हो किस तरह से मेरे यहाँ पर iOS के emojis आ रहे हैं। मैं यहाँ पर आप लोगों को instagram की एक स्टोरी में भी बता देता हूँ कि आप लोगों को किस तरह से आपने iOS की emojis को लगाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक फोटो क्लिक कर लिया रैंडम सा, यहाँ पर कोई मैंने फोटो क्लिक कर यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर instagram की स्टोरीज में भी अगर कोई emojis लगाता हूँ तो ios emojis ही आ रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर इनमें कोई भी अगर कोई टेक्सचर या कुछ भी ऐड कर देता हूँ, यहाँ पर देखिए आप बिल्कुल नॉर्मली से मेरे जो यहाँ पर ios emojis अच्छे से जो है काम कर रहे हैं। तो दोस्तों आपको कैसे जो है ios emojis का यूज़ करना है अपने फ़ोन में ताकि वो प्रॉपरली अच्छे तरीके से वर्क करके करे। तो दोस्तों आपने क्या करना है, सबसे पहले अपनी सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च कर लेना है कीबोर्ड। तो जैसे आप यहाँ पर कीबोर्ड सर्च करोगे तो आपने क्या करना है, यहाँ पर जो आपका करंट कीबोर्ड होता है, यहाँ पर आप करंट कीबोर्ड पे आपने क्लिक कर देना है। करंट कीबोर्ड जो है आपने जी बोर्ड रखना है। अगर आपके कीबोर्ड में अगर कोई आपका कीबोर्ड है तो उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए या फिर आप जी बोर्ड को डाउनलोड कर लीजिए। वैसे तो जी बोर्ड एक्चुअली में सब फोनों में होता है। आपने जी बोर्ड यहाँ पर चेक करना है कि करंट कीबोर्ड आपका जी बोर्ड होना चाहिए, आपने जी बोर्ड को है यूज़ करना है। तो उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर अपने थीम ऐप को जो है यहाँ पर ओपन कर लेना है और उसके बाद मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कौन सा फॉन्ट है जिससे आपके फ़ोन में iOS emojis चलते हैं, यहाँ पर दिखते हैं। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, मैं यहाँ पर फॉन्ट्स पे चला जाता हूँ। जो फॉन्ट मैंने यहाँ पर अप्लाई किया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इमोजी iOS V fifteen point four, ये जो वर्जन है आपने इस वाले वर्जन को सर्च कर लेना है। यहाँ पर आप फॉन्ट में यहाँ पर आके जाकर के आप सर्च कर सकते हो, अपने थीम स्टोर में जाकर के आपने सर्च कर लेना है। तो जैसे आप लोग इसी इस फॉन्ट को सर्च करोगे, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ आई इसका जो ओनर है वो कौन है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो इस जो ये फॉन्ट क्रिएट किया है, जो इसका डेवलपर है, यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं अप्लाई के ऊपर उस बंदे का यहाँ पर नाम दिया गया है। तो आपने क्या करना है, या तो इस बंदे का नाम सर्च कर लेना है या तो आपने इस फॉन्ट को सर्च कर लेना है। और जैसे ही आपको ये फॉन्ट मिल जाएगा आपने जो सिंपली से इस फॉन्ट को अप्लाई कर देना है। मैंने यहाँ पर इस फॉन्ट को अप्लाई किया हुआ है और मेरे फोन में जो है प्रॉपरली iOS emojis work कर रहे हैं। तकरीबन एक डेढ़ साल से मैं इस फॉन्ट को चला रहा हूं। आप यहां पर देख सकते हैं मेरे बिल्कुल प्रॉपरली जो सभी emojis जो है यहां पर वर्क कर रहे हैं। तो आपने सिंपली इस तरह से कर लेना, आपके फोन में भी iOS emojis चल जाएंगे।